हाई वेलकम फ्रेंड श्वागत है दोस्तों आपका यह साम का मौसम है और ब्रसात का मौसम है और हम इस ब्रसात मौसम में लगाने जा रहे हैं तो तो इसमें भारती एफवरीड ब्रेंजाल नमबर 704 है यह प्रेंजाल सुप रिदुट से लाल लाल होंगे और इसके बारे जान लेते है क्या क्या चीजे हैं तो इसमें भारतीय एफवरीड ब्रेंजाल है नमबर 704 है यह नमबर कंपनी वाज अलग-अलग से देती है ठीक है जर्मिनेशन 70% होगा मिनिमम कम से कम फिजिकल प्यूरिटी 98% है जेनेटिक प्यूरिटी 90% है नमबर अफशीट लगवाद 2000 है लेबल नमबर अलग-अलग है डेट आप टैकिक भी देखेस में होता है एक दोजार बैस को पैक किया गया है नेट क्वेंटिटी लगवाद 10 ग्राम के आसपास होता है तो 9.1 ग्राम है मर्पी 240 होता है डिसकॉंट करके लगवाद 1500 से लेग 180 के आसपास आता है आपका और यह सारे सीजन के लिए सबसे देखिए इसमें रिकोमेंडेट फॉर हम इसको लगाना है यह देखिए तो खरीफ रभी और समर मतलब तीनों ही मौसव में अम इसको लगा सकते हैं और यह बीज आपको दिखाएंगे यह आपको कैमिकल से ट्रेटेड होता है मतलब इसमें कैमिकल इने मोस्टली इने फंगिस साइट से ट्रेटे होता है तो ठीरि टो ये मैक कॉम्म प्राइविय्यऄट लिमीटेड है तो हो ये सेंग्रो हाथा काफी अच्छा सीड्री ये वी अच्छा सीड्र माना जाता है तो इस तरीके से यह आपके सीड्री के जानकारी हुए इसको हम लोग लगाएंगे फिर इसका एक एक अपडेट देंगे हम कैसे क्या रहा कैसे क्या हमने कैसे लगाया है कैसे हमने बेड तियार किया है कैसे मौसम में क्या सब दिकत आई तो यह सब है यह आपका यह सीड्स है ओके फिर हम आगे देखते हैं कैसे कैसे इसको हम लगाते है तो यह रहा आपका करेंग जो का इसा चाहिए पंगी साट काम सब्सक्राइब करना पता है यह वहां न होता है तो बारवकिश में अच्छे सीड क्वालिटी स्विस में यह और लेडी फंगी साइड के दर ट्रीट्र होते हैं तो आपको फंगी साइड के दर को सर नापकर रही है देखिए यहांने पैकेट खोल लिया है और इस तरह से इसके सीड़ से अब इसको हम लोग क्या करेंगे यह इस पर स्प्रिंकल करके जो हमने बेड़तेया किया है स्प्रिंकल करके फिर अच्छे से हम लोग लगा देंगे